Hello and welcome to the class. आज हम डिस्कशन करेंगे important long question and short question आपकी 4th semester examinations के लिए, जो कोर पेपर है Metabolic पाथवे, ठीक है ना। Biochemistry की जो Metabolic पाथवे उसके लिए जो भी long question and short questions रहेगा उसके लिए हम डिस्कशन करेंगे। तो देखिए यूनिट 1 जहाँ पे मेटाबॉलिज्म है, लॉन्ग क्वेश्चंस के तौर पे आपकी शटल सिस्टम जो होता है, ठीक है ना, long question shuttle system and membrane transport जो है वो इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है, उसको ज़रूर प्रिपेयर करके चले जाइए, ठीक है ना। ये एक इम्पोर्टेंट सिस्टम है शटल सिस्टम्स के बारे में। <coughs> देन कंपार्टमेंटलाइजेशंस, ये सारे जो रहेगा ये आपकी <clears throat> ठीक है ना, कंपार्टमेंटलाइजेशन कभी-कभी क्वेश्चन आ सकता है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट जो लॉन्ग क्वेश्चन है शटल सिस्टम है। शॉर्ट नोट्स के हिसाब से एटीपी आज एनर्जी करेंसी ऐसे करके आपको लॉन्ग क्वेश्चंस भी ये पूछा, पूछ देता है कभी-कभी, ठीक है। ये तीनों चीज़ें देखिए। फिर हम शॉर्ट नोट्स देखेंगे, मेटाबॉलिज्म क्या होता है, ठीक है। मेटाबॉलिज्म क्या है, all total of chemical reactions हमारे बॉडी में जितना होता है जो हम मेटाबॉलिज्म कहते हैं। तो काटाबॉलिज्म्स एंड अनाबॉलिज्म्स ऐसे भी डिफरेंसेस और differences between catabolism and anabolism, endergonic reaction, exergonic reaction ऐसे भी पूछ देता है, ठीक है। रिड्यूसिंग इक्विवेलेंट एंड कोफैक्टर या सिर्फ और सिर्फ कोफैक्टर क्या होता है उसको भी पूछ देता है। इंटरमीडिएरी मैकेनिज्म उसको भी पूछ देता है। ये आपकी शॉर्ट क्वेश्चंस के हिसाब, शॉर्ट नोट्स के हिसाब से इतना आएगा। लॉन्ग क्वेश्चंस में ये तीनों सबसे इंपॉर्टेंट जो है shuttle system and membrane transport, वहीं से क्वेश्चन आता है, ठीक है। अच्छा, फिर हम यूनिट 2 को मूव करेंगे। यूनिट 2 जो है सबसे इम्पोर्टेंट है और वहाँ पे जो चीज़ें हैं आप उसको प्रिपेयर करके चले जाइए, ठीक है। लॉन्ग क्वेश्चंस के तौर पे हम देखेंगे सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन जो है ग्लाइकोलिसिस एंड क्रेब्स साइकिल है, ठीक है। इनमें से भी क्वेश्चन आता है, लेकिन ये दोनों जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन हर साल यहाँ पे अल्टरनेट होके आ जाता है। इस यूनिट में जो भी टॉपिक दे रखा है सारे बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे दीजिए। तो ग्लाइकोलिसिस क्या है, ठीक है, ग्लाइकोलिसिस को हम देखेंगे कि किस तरीके से उनमें आ, मतलब कि 10 स्टेप रिएक्शंस होता है, है ना, फेज होता है, सारी चीज़ें। साइट्रिक एसिड साइकिल ऐसे पूछ सकता है, या क्रेब्स साइकिल पूछ सकता है, या टीसीए साइकिल पूछ सकता है। आपकी सिलेबस के अंदर साइट्रिक एसिड साइकिल दे रखा है, ऐसे भी डायरेक्ट आ सकता है, नहीं तो एक ही नाम है, ठीक है। ग्लाइकोलिसिस में ऐसा ग्लाइकोलिसिस को डिफाइन कीजिए पूछे पूछेगा, नहीं तो ईएमपी पाथवे जो है उसको आ, है ना, ऐसे भी पूछ सकता है। और एक होता है पीपी पेंटोज फॉस्फेट पाथवे जो होता है, ये भी लॉन्ग क्वेश्चन हो सकता है, लेकिन ये दोनों इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे उसको पेंटोज फॉस्फेट पाथवे उसको भी आपने प्रिपेयर कर सकते हो। ग्लूकोनियोजेनेसिस, ग्लाइकोजेनोसिस, ठीक है, ये जो है 5 लॉन्ग क्वेश्चंस आपके पास है और ये 5 लॉन्ग क्वेश्चंस ही आपकी यूनिट 2 ही है, ठीक है। यदि आप इस 5 लॉन्ग क्वेश्चंस के हिसाब से आप प्रिपेयर कर लोगे ना तो आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएगा। ग्लूकोनियोजेनेसिस, ग्लाइकोजेनेसिस जो है चैनल पर वीडियो प्रेजेंट है, आप देख सकते हो, ठीक है, बहुत हेल्प रहेगा आपको। और एक चीज़ ध्यान दीजिए, यदि आप लोग 4th semester की तैयारी करना चाहते हो, एकदम बायोकेमिस्ट्री, सिर्फ अपने बायोकेमिस्ट्री की सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो, ED-STAT आपके लिए ये लेके आया है। सिर्फ आप 400 रुपीज़ के अंदर सिर्फ बायोकेमिस्ट्री की प्रिपरेशन कर सकते हो। ऐसे ही कंपैरेटिव एनाटॉमी, ठीक है, मान लीजिए आपने कंपैरेटिव आपको डिफिकल्ट लग रहा है, सारे नोट्स, वीडियो क्लासेस, आपको सारी चीज़ें मिल जाएगा ED-STAT ऐप पर। आप इसको भी आप 400 की मदद से आप खरीद सकते हो, ठीक है ना। तो हर एक कोर पेपर नहीं तो आप पूरा का पूरा physiology, biochemistry and comparative anatomy fourth sem की प्रिपरेशन करना चाहते हो तो 1200 में ये अवेलेबल है, ठीक है। तो <clears throat> देखिए, तो उसके बाद शॉर्ट नोट्स क्या हो सकता है, देखिए what is EMP pathway, ठीक है ना। जैसे कि आपको क्या है, मतलब ये ग्लाइकोलिसिस पाथवे ही है, ठीक है ना। आप ऐसे लिख सकते हो कि ग्लाइकोलिसिस पाथवे, उनको तीन साइंटिस्ट है, एयर है ना, मेयर एंड हॉफमैन, तो इस तरीके से उन्होंने तीन साइंटिस्ट उसको डिस्कवर किए थे, एम्बेडेड मेयर हॉप, है ना, तो उसको डिस्कवर किए थे, उनके अकॉर्डिंग उनके नाम ईएमपी पाथवे हुआ है। और ये एक कॉमन पाथवे होता है जो कि एरोबिक के लिए भी है, अनएरोबिक के लिए भी है, और यहीं पे आपको <clears throat> ठीक है साइटोप्लाज्म में होता है, तो इसके बारे में लिखना है। Glycolysis includes how many step, 10 steps होता है, ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है। हाउ मेनी, कितना एटीपी फॉर्मेशन हो रहा है, कितना एटीपी यूज हो रहा है, उसके बारे में पूछेगा। यदि एरोबिक रेस्पिरेशन होगा कितना एटीपी बन रहा है, ये सारे चीज़ें हमने चैनल पर डिस्कशन किए हैं, आप देख सकते हो, ठीक है। What is the difference between glycogenolysis and glycogenesis, इसके बारे में पूछ, मतलब पूछ सकता है। How many ATP generate aerobic reactions में कितना हो रहा है। तो उसके बाद हम देखेंगे यूनिट 3 की। यूनिट 3 में आपको बीटा ऑक्सीडेशंस, ठीक है ना, सबसे इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन जो है बीटा ऑक्सीडेशन और ओमेगा ऑक्सीडेशन, ठीक है। अल्टरनेटिवली पूछा जाता है, इस साल मान लीजिए बीटा ऑक्सीडेशन पूछा है, अगले साल ओमेगा ऑक्सीडेशन पूछ लेगा, तो कुछ इस तरीके से अल्टरनेटिवली होता है। तो fate of carbon skeleton of glucogenic amino acids, ये भी एक लॉन्ग क्वेश्चन हो सकता है। Fate of carbon skeleton of the ketogenic amino acids, ठीक है। तो ये ऑल्टरनेटिव मतलब कि आपके सिलेबस के अंदर एक ही लाइन में दे रखा है, लेकिन ये चार अलग अलग लॉन्ग क्वेश्चन हो जाएगा, ठीक है। शॉर्ट नोट्स के हिसाब से हम देखेंगे difference between saturated and unsaturated fatty acids, है ना। What is the catabolism of amino acids, amino acids की कैटाबॉलिज्म क्या होता है, ट्रांस एमिनेशंस क्या होता है, डी एमिनेशंस क्या होता है, यूरिया साइकिल, ठीक है ना, क्रेब्स हैंसलेट साइकिल मतलब यूरिया साइकिल्स कैसे इंटर रिलेटेड है, ऐसे भी पूछा जा सकता है। यूनिट 3 के लिए हो गया। 4 के लिए सबसे इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन होता है इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रियल रेस्पिरेटरी चेन या इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम, मतलब है कि वहाँ पे आपको ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन भी लिखना पड़ेगा। तो अनकपलर क्या होते हैं, इनहिबिटर एंड अनकपलर के बीच में डिफरेंसेस क्या है, ये भी पूछ सकता है। इनहिबिटर एकदम इनहिबिट कर लेगा, ठीक है, अनकपलर क्या करेगा ना, oxidative phosphorylation and electron transport chain जो है ये एक कपल्ड प्रोसेस होते हैं, साथ साथ होते हैं। इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में जो हाइड्रोजन आयन निकल रहा है तो इंटरमेम्ब्रेन को स्पेस में एंट्री होता है, एंड एंट्री होने के बाद यहाँ पर जो है ग्रेडियंट जनरेट होगा, जिस वजह से फिर वापस आ जाता है।
तो इसलिए electron transport system and oxidative phosphorylation coupled है। अनकपलर क्या करेगा, एच प्लस आयन को बनने नहीं देगा या ट्रांसपोर्ट होने नहीं देगा यहाँ पे, तो इसलिए oxidative phosphorylation and electron transport chain अलग हो गया, अनकपल हो गया, अलग अलग हो गया। कपल हम बोलते हैं ना, हस्बैंड वाइफ जैसे होते हैं वो कपल बोलते हैं, मतलब दो लोग साथ साथ है, दो सिस्टम दो चीज़ें जब साथ साथ चलता है हम कपल बोलते हैं, तो उसको हम बोलते हैं अनकपलर। एंड इनहिबिटर क्या होते हैं, तो जैसे हाँ, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन आप ज़रूर देख लीजिए, आ, इस चैनल पर अपने सेल Biology आ, जो प्लेलिस्ट को चले जाइए, वहीं पे इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन भी, आ, क्योंकि वहाँ पर भी था, ठीक है ना, वहाँ पर है। आप मैंने वहाँ पे आपको अच्छे से कंटेंट के साथ समझाइए, वहाँ पर देख लीजिए, एकदम क्लियर हो जाएगा, क्योंकि ज़्यादातर बच्चों को इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में दिक्कत होता है, वहीं पर आप देख लीजिए। सो, तो यहाँ पे जो चार कॉम्प्लेक्स होता है जिसके थ्रू जो N A D H and F A D H के पास जो इलेक्ट्रॉन रहता है मूव करता है, इनहिबिटर क्या करेगा, उस कॉम्प्लेक्स में इलेक्ट्रॉन को मूव करने नहीं देगा, तो इसको हम इनहिबिटर बोलते हैं, ठीक है ना। वहाँ पे हमने राको करके एक आपको बताई थी, ठीक है ना, राको रेटिनन होता है, ठीक है ना, orbitals carbon dioxide, cyanide and हाँ ओलिगोमाइसिन, ओलिगोमाइसिन। तो कॉम्प्लेक्स वन के लिए ये होता है, टू के लिए होता है थ्री, आई वी वी, वी मतलब कि F zero F one particle, चार तो कॉम्प्लेक्स इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन के लिए होता है and F zero F one particle को हम वो बोलते हैं। तो आप राको करके याद रख सकते हो कि <clears throat> इसी तरीके से ट्रिक के लिए और इस तरीके से नोट्स एंड साथ ही साथ क्लासेस के लिए आप जुड़ सकते हो ED-STAT के साथ, यदि आपकी प्रिपरेशंस को और बेहतरीन बनना, बनाना चाहते हो। सो, ये है important long question short notes, आप उसको देख कर मतलब कि <clears throat> प्रिपेयर कर सकते हो। बहुत सारे सोर्सेस है, आप खुद ही मतलब कि नोट बना के भी कर सकते हो, ठीक है। सो थैंक यू, आज के लिए इतना ही है।